हेलो दोस्तों, आपका जब भी मन करे पिज्जा खाने का तो आप सिर्फ पिज्जा को 10 मिनट में बना के तैयार करके खा सकते हो। ये इतना आसान है बनाना और इतना टेस्टी लगता है, इसके टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आएगा कि आपने इसको घर पे बनाया है, ये पिज्जा ऑर्डर वाला नहीं है। नहीं, इसको इतना ही अच्छे तरीके से हम बना के तैयार करेंगे और इतना ही टेस्टी लगेगा, आप इसको बार बार बनाने के सोचेंगे ऐसे ही, क्योंकि हमने इसको घर के चीज़ों से ही तैयार किया है। और मतलब कि मार्केट से सिर्फ क्या है, ये pizza base लेके आए, उसको हमने खुद घर पे ही बनाएंगे। ये देखिए, ये कोई pizza सॉस नहीं है। आपको लग रहा होगा कि ये pizza सॉस है, लेकिन नहीं, ये मैंने टमाटो सॉस है, ये मैंने घर पे ही टमाटरों को उबाल के उससे बनाया है। तो ये मैंने इतने अच्छे तरीके से तैयार किया है, इसमें नमक मिर्च मतलब सब कुछ अच्छे तरीके से तैयार किया है, एकदम चटपटा सा ये हमारा बनके तैयार हो जाएगा। तो ये मैंने क्या किया, इसको चारों तरफ से मैं इसको फैला दूंगी। ये देखिए कितनी अच्छी मैंने ये टमाटर वाली ही, आप इसको चटनी बोल सकते हो, ये मैंने वही बना के तैयार किया। लेकिन ये ऐसी लग रही है, जब मैं फैला रही थी इसको, ऐसा लग रहा था जैसे ये सच में ये pizza सॉस ही है, लेकिन ये चटनी ही है टमाटर वाली। इतनी अच्छी से ये बनाई थी कि ये दिखने में भी और खाने में भी इसमें कोई फ़र्क नहीं मिला। तो हमने इसको चारों तरफ से फैला दिया है। अब ये है चीज़, ये मैंने ये भी दो खरीदी है, तो इसको भी मैं आपको सेट करके दिखाती हूँ। इसको मैं तोड़ तोड़ के इसको चारों तरफ मैं इसके क्या करूँगी, फैला दूंगी। ये देखिए, इसको ऐसे तोड़ के इसको हम फैला देंगे। और इसमें मैंने ऐड करने के लिए क्या किया है, टमाटर और ये शिमला मिर्च और प्याज, इन सभी को मैंने क्या किया है अपने साइज में, जैसे मैंने पसंद आया वही उसी साइज में मैंने इसको काट लिया है। ये देखिए, तो अब इसको चारों तरफ से हम पहले क्या करेंगे, शिमला मिर्च को रखेंगे। आप इसको अपने तरीके से सजा सकते हो, लेकिन हम इसको घर पे ही इतने तरीके से अच्छे तरीके से बना के तैयार करेंगे कि जो मार्केट से ऑर्डर करते हैं पिज्जा तो उसको तो आध घंटा लगता है, लेकिन हम इसको दस मिनट में बना के खा सकते हैं। मैंने इस पर शिमला मिर्च को फैला दिया है। ये अभी इसे देखो कितना सुंदर दिखना शुरू हो गया है। तो अब इसको हम टमाटर भी रख देंगे, ऐसे ही हम इसके चारों तरफ प्याज फैला देंगे। इसको हम ऐसे ही रख के इसको तैयार करेंगे और इसको हम तवे पे बनाएंगे। तवा हमारा गर्म हो चुका है, हल्का सा, मतलब कि स्लो गैस पे मैंने इसको रख दिया। जब इसको बनाते टाइम मैंने चा, चालू कर दी थी गैस, और अब तक वो अच्छे से वो क्या हुआ, गर्म हो चुका है। उसी पे मैं इसको रख दूंगी तवे पे। आज हम इसको सिर्फ दस मिनट में ही बना के तैयार करेंगे। ये देखिए, ये अच्छे से तैयार हो चुका है। और फिर एक बार फिर से मैं ये चीज़ ऊपर इसके ऐसे फैला दूंगी कि एक नीचे हो गई और एक ये ऊपर हो गई, तो अच्छे से ये इतने तरीके अच्छे तरीके से ये सेट हो जाएगा। ये देखिए, तवा हमारा गर्म हो चुका था। अब क्या करना, पिज्जे जो जितना pizza base था इसी के साइज़ का मैंने भगोना लिया है, इसी के ऊपर रख दिया है पिज्जा के एकदम ऊपर, ताकि जो कोने होते हैं ना ये चारों तरफ़ से अच्छे से सिक जाए। मैं आपको दस मिनट के बाद ये देखिए हमारा पिज्जा बन के एकदम तैयार हो चुका है। इसके ऊपर के जो ये कोने होते हैं ये भी कितने अच्छे तरीके से सिक चुके हैं, क्योंकि इसके ऊपर मैंने भगोना रख दिया था और ये एकदम ये कच्चे नहीं हैं, एकदम अच्छे से पक चुके हैं ये पिज्जा हमारा। और ये देखिए हमारा पिज्जा कितना टेस्टी है, घर पे ही दस मिनट में ये हमने बना के तैयार कर दिया है और इसके टेस्ट में कोई भी फ़र्क नहीं है। ये सच में बहुत ही टेस्टी ये बन के तैयार हुआ है। अगर आपको ये आइडिया पसंद आया है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर देना। और सिर्फ दस मिनट में आप घर पे ही ये पिज्जा बना के देख सकते हो। ये देखिए हमारा पिज्जा कितना टेस्टी बन के तैयार हुआ है। अब ये पिज्जा हमारे घर दो तीन दिन के लिए हमेशा, दो तीन दिन के अंदर ये हमेशा बनता रहेगा। ये देखिए इतना टेस्टी लगा ये बनाने के बाद सच में। आप इसको मतलब कि पचास रुपये में दो आराम से बन जाते हैं, तो अच्छा है ये, बहुत अच्छा है, टेस्टी लगा, आप भी ज़रूर बनाइए।